दोस्तों, जब हम गेहूं की बुआई करते हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ एक ही बात घूमती रहती है कि आखिर ऐसा क्या किया जाए इस साल कि लास्ट ईयर से मेरे खेत के अंदर पैदावार ज़्यादा हो। गेहूं की बालियों में वजन किस तरह से बढ़ाएं, गेहूं को गिरने से हम अपने कैसे बचाएं, अगर हमारे गेहूं गिर गए हैं तो उनके अंदर ज़्यादा नुकसान ना हो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, गेहूं में आखिरी सिंचाई हम कब करें, कितने दिन पर आखिरी सिंचाई करें सर्वे के अनुसार भी, और गेहूं में पानी देने का सही समय हमारा क्या होना चाहिए, गेहूं में आखिरी सिंचाई करते समय हमें कौन कौन से ध्यान रखने योग्य बातें हैं, कौन कौन सी हमें सावधानियां रखनी है, गेहूं में पानी देने का हमारा सही से तरीका क्या होना चाहिए। तो दोस्तों आज अपन इस वीडियो के माध्यम से इन्हीं टॉपिक पर डिटेल से बात करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश कुमार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Bharat ki shaan hamare kisan चैनल पर। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आपको पता है कि गेहूं में पानी देने का तरीका हमारी पैदावार को बढ़ा सकता है और हमारी पैदावार को घटा भी सकता है। आप अगर सही से अपनी फसल के अंदर पानी देंगे, सही पानी लगाएंगे तो दोस्तों एक दो क्विंटल बढ़ा सकते हैं और एक दो क्विंटल पर एकड़ के हिसाब से आप बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। जितना जरूरी हमारी फसल के अंदर दोस्तों खाद और न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उतना ही सही समय पर जरूरी होता है कि हमारी फसलों के अंदर पानी भी सही समय पर लगना चाहिए। दोस्तों जब हमारे गेहूं बाली की स्टेज पर आ जाते हैं तो हमारे खेत में दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं उस समय पर पर्याप्त नमी की आवश्यकता होती है खेत के अंदर। लेकिन फिर भी किसान अक्सर इस समस्या में घिरे रहते हैं, ये असमंजस बना रहता है कि हम अपने खेत में आखिरी पानी कब लगाएं या आखिरी पानी बंद कब करें। तो दोस्तों इसके लिए मैं आज आपको कुछ टिप्स दे रहा हूं जिसको यदि आप फॉलो करेंगे तो आपको पक्का फायदा होने वाला है, आपकी पैदावार जो है बढ़ने वाली है। तो दोस्तों अब अपन सबसे पहले बात करने वाले हैं कि गेहूं में आखिरी सिंचाई कब करें, सिंचाई करते समय हमें क्या क्या सावधानियां रखनी है। तो भाइयों गेहूं में आखिरी सिंचाई दोस्तों आपको पता है हर क्षेत्र के अंदर हर जमीन के अंदर अलग अलग होती है, कहीं पर जल्दी सिंचाई हो जाती है, कहीं लेट सिंचाई होती है। तो दोस्तों गेहूं जब हमारे बालियां निकलने के समय पर हो तो खेत के अंदर उस समय पर जब बालियां निकल जाती है तो हमारे खेत के अंदर पर्याप्त नमी का होना बहुत जरूरी है। अगर आपके खेत में पर्याप्त नमी है तो आपको पानी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नमी नहीं है तो दोस्तों उस स्टेज के अंदर हमें पानी लगाना पड़ेगा। अब नमी का पता कैसे करें? तो दोस्तों आप अपने खेत के अंदर मिट्टी लीजिए और मिट्टी के लड्डू बनाइए। अगर आपकी मिट्टी जो खेत से ले रहे हैं उसके लड्डू बन जाते हैं तो समझ लीजिए आपके खेत के अंदर पर्याप्त नमी है। अगर लड्डू नहीं बनते हैं तो समझ लीजिए अगर भुरभुरी मिट्टी है तो हमारे खेत के अंदर पर्याप्त नमी नहीं है। तो इस अवस्था में हमें अपने खेत के अंदर पानी लगाना पड़ेगा। जो वो पानी हम अपने खेत के अंदर लगाते हैं दोस्तों वो बहुत ज़रूरी पानी होता है, क्योंकि मिल्किंग की स्टेज के अंदर हम अगर अपने खेत के अंदर पानी लगाते हैं और जब बालियां होती है तो बालियों के समय में खेत के अंदर नमी बनी रहनी चाहिए, जिससे कि हमारे जो दाने हैं उनका भराव अच्छी तरह से हो सके। अब आखिरी सिंचाई करते समय हमें कौन कौन सी ध्यान रखने योग्य बातें हैं, क्या क्या हमें सावधानी रखनी है जिससे हमारे गेहूं गिरे भी नहीं और दानों का भराव भी हमारा पूरा हो सके। आखिरी पानी से दोस्तों हम अपनी पैदावार घटा भी सकते हैं और मैंने पहले भी बताया है एक दो क्विंटल हम बढ़ा भी सकते हैं। तो आखिरी सिंचाई यदि आप खुला पानी दे रहे हैं तो आखिरी सिंचाई जो है वो हमें हल्की करनी चाहिए। गेहूं के अंदर कहीं पर भी पानी खड़ा नहीं होना चाहिए। अगर दोस्तों पानी खड़ा हो गया और अगर हवा का झोंका आ गया तो वो सारे गेहूं जो हमारे गिर जाएंगे। और आपको पता है कि इस स्टेज पर आकर गेहूं गिर गए तो हमारी पैदावार दोस्तों घटने ही घटने वाली है। अगले पॉइंट पर चलते हैं। पानी लगाने से पहले दोस्तों आपको मौसम की जांच कर लें कि आगे दो तीन दिन के अंदर मौसम का, हवा का क्या रुख होने वाला है, कहीं बारिश का मौसम तो नहीं बनने वाला है। तो ऐसे में अगर हम अपने खेत के अंदर पानी लगाएंगे तो हमारे गेहूं गिरने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और हमारे बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो हमें मौसम के पूर्वानुमान होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों अगर पॉसिबल हो तो आप अपने खेत के अंदर रात को पानी लगाने की कोशिश करिए, क्योंकि रात को हम पानी लगाते हैं तो जो हवा है वो रात को हवा नहीं चलती है, हवा शांत रहती है, मौसम एकदम शांत रहता है। बाद में अगर आप फुहारों से पानी लगा रहे हैं तो दोस्तों उनका डिस्टेंस थोड़ा, फुहारों का डिस्टेंस आप बढ़ा दीजिए, जिससे रात को अगर एक दो घंटा ज़्यादा भी फुहारे चल जाते हैं तो उससे हमारी फसल को परेशानी नहीं होगी, पानी खड़ा नहीं होगा। दोस्तों अगर आपके खेत के अंदर पर्याप्त नमी है तो पानी लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में टाइम आता है कि कितने दिन पर हम लगाएं। तो दोस्तों ये सर्वे के अनुसार मैं आपको बता रहा हूं, जब आपकी फसल एक सौ पच्चीस दिन की हो जाए तो अगर हम एक सौ पच्चीस दिन पर अंतिम पानी लगाते हैं, ये सबसे बेस्ट टाइम होता है दोस्तों। अगर हम एक सौ पच्चीस दिन पर अपनी खेत के अंदर पानी लगाएंगे तो इससे जो सबसे उत्पादन जो गेहूं का है वो सबसे ज़्यादा निकलने वाला है। बजाय आपने एक सौ पैंतीस दिन पे लगाए, एक सौ तीस दिन पे लगाए, एक सौ दस दिन पे लगाए, तो सबसे बेस्ट टाइम एक सौ पच्चीस दिन है। अब बात करते हैं कि पानी हम अपने खेत के अंदर कब बंद कर दें। नीचे वाले दाने जो है बाली के अंदर नीचे वाले दाने जो है वो हल्के येलो टाइप के होने शुरू हो जाए तो आपको उस समय के बाद पानी देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। दूसरा तरीका इस प्रकार भी अपन जान सकते हैं कि यदि हमारे गेहूं के जो दाने हैं उसको दाने को देखिए, दबाकर देखिए उसके, अगर वो दबता तो है लेकिन उसके अंदर से जो मिल्क है, दूध है, वो नहीं निकलता है, तो समझ लीजिए कि अब हमारे इस स्टेज के बाद में अब पानी देने की हमें अपने खेत के अंदर ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों यदि आप अंतिम समय में अपने खेत के अंदर गेहूं के अंदर ये काम करेंगे तो आप दोस्तों बहुत शानदार पैदावार लेने वाले हैं। आपकी पैदावार बढ़ने ही बढ़ने वाली है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद, मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।